अध्यक्ष जी पिछले तीन साल में मुझे पे चार बार हमले करवाए गए केज रिवाल ने कहा कि तीन साल में उन पर चार बार हमले हुए है प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर निशाना साते हुए केश जीवाल ने कहा कि प्रधान मंत्री दिल्ली के सीम की सुरक्षा सुनिश्चित नहीं कर सकते तो उन्हें इस्तीफा देना चाहिए नरेंद मोधी जी प्रधान मंत्री होते हुए अगर दिल्ली के मुख्य मंत्री की सुरक्षा नहीं कर सकते तो इस्तीफा देने और नहीं तो जंता यही सोचेगी कि दिल्ली की जंता के ओपर नरेंद मोधी ने हमला किया है नरेंद मोधी दिल्ली की जंता से बदला ले रहा है केरजीवाल ने पिया मोधी को दिल्ली के लिए हानिकारत बताया उन्होंने आरोप लगाया कि केंज सरकार, CCTV, महला क्लेनिक, मुप्च दवा जैसे तमाम प्रस्तावों को अटका कर बैठी है उन्होंने आरोप लगाया कि LG दिली सरकार के मंत्रियों को मिलने का वक्त तक नहीं देते हम सरकार कैसे चलाएं जब दिल्ली के अंदर स्ट्राइक होती है डी टी सी की स्ट्राइक होती है एसमा लगाया जाता है पुलीस को फोन करते रो फोन करते रो ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर यहीं बैठे हैं के लाज गलोद बिचारा सवेरे से जिस दिन स्ट्राइक होई थी रात को एसमा लग गया था सवेरे से लजी को फोन कर रहा है लजी को फोन कर रहा है लजी के पास कपिल मिश्टरा से मिनने का टाइम है लजी के पास दो टके के बीजेपी के कारेकरताओं से मिनने का टाइम है केजरीवाल ने विधानसवा सतर में दी अपने भाषण में दिल्ली पूलिस की भूमिका पर सवाल उठाई साथ इन्हों ने ये भी कहा कि दिल्ली पूलिस बैमान नहीं है बलकि उसे बीजेपी के दवाव में काम करना पड़ रहा है कल केजरीवाल रहे ना रहे आप में से कोई रहे ना रहे दिल्ली पूलिस पांसो साल तक रहेगी कम से कम दिल्ली पूलिस एक इंस्टिटूशन है उस इंस्टिटूशन की मर्यादा को उसके सम्मान को खतम मत होने देना मुख्य मंतरी ने बताया कि जिन 18 लोगों को एक करोर रुपे के समान के लिए चुना गया है उनमें 11 दिल्ली पुलिस के जवान है जिनोंने दिल्ली के सुरक्षा करते हुए अपनी जान गवाई केज जिवान ने मांग की है कि दिल्ली चलाने के लिए दिल्ली सरकार को शक्तिया दी जाने चाहिए दिल्ली तक के वीडियोज को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाए